यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें, बेल आइकॉन को कर ले सेलेक्ट ताकि सबसे पहले हमारी जानकारी का नोटिफिकेशन आप तक पहुंचे।
मध्य प्रदेश कर्मचारियों की मांग पर क्या फैसला लेगी सरकार? आज की दो बड़ी खबरें कर्मचारी हित में जाने, समस्त कर्मचारी मध्य प्रदेश। मध्य प्रदेश कर्मचारियों की मांग पर क्या फैसला लेगी सरकार? आज की दो बड़ी खबरें कर्मचारी हित में जाने। कर्मचारियों ने की त्योहार अग्रिम राशि बढ़ाने की मांग, सातवें वेतनमान में नहीं हुई वृद्धि, अब पंद्रह हजार रुपये मांग रहे कर्मचारी। मध्य प्रदेश तृतीय वर्ग कर्मचारी संघ ने त्योहार अग्रिम राशि बढ़ाकर पंद्रह हजार रुपये करने की मांग की है। संघ के प्रदेश सचिव उमाशंकर तिवारी का कहना है कि कर्मचारियों को त्योहारों पर राहत देने के लिए ये योजना शुरू की गई थी, जिसमें कर्मचारी शासन से अग्रिम ली गई राशि पर छह दशमलव पाँच शून्य प्रतिशत ब्याज देता है और यह राशि दस किस्तों में वापस करनी होती है। वे कहते हैं कि अग्रिम बढ़ाने से सरकार पर कोई आर्थिक बोझ भी नहीं पड़ेगा। तिवारी बताते हैं कि पंद्रह साल से त्योहार अग्रिम राशि में वृद्धि नहीं हुई है। छठे वेतनमान में कर्मचारियों को चार हजार रुपये अग्रिम मिलते थे। सातवें वेतनमान में इस राशि में कोई वृद्धि नहीं की गई, जबकि महंगाई साल दर साल बढ़ती जा रही है। वे कहते हैं कि छठवें वेतनमान में जिन कर्मचारियों की बेसिक सैलरी बारह हजार एवं सातवें वेतनमान में तीस हजार आठ सौ है, उन्हें चार हजार रुपये त्योहार अग्रिम के रूप में दिए जाते हैं। ये राशि ब्याज सहित वापस की जाती है, फिर भी सरकार वृद्धि नहीं कर रही है। कर्मचारियों के सर्विस रिकॉर्ड पर बड़ा अपडेट, झंझट खत्म, कोष और लेखा विभाग ने जारी किया आदेश। कर्मचारियों के सेवा अभिलेखों यानी सर्विस रिकॉर्ड, सर्विस बुक में तमाम गड़बड़ी सामने आती रही है। इनमें संशोधन के लिए भी कर्मचारी परेशान हो रहते हैं। अब सर्विस रिकॉर्ड बुक पर बड़ा अपडेट सामने आया है। इनमें संशोधन में होने वाली झंझटों को खत्म कर दिया गया है। प्रदेश के कोष और लेखा विभाग ने इस संबंध में आदेश भी जारी कर दिया है। सरकारी कर्मचारी अधिकारियों के सर्विस रिकॉर्ड सर्विस बुक में कई प्रकार की गड़बड़ियां पाई जाती है। कई जन्मतिथि गलत लिख दी जाती है तो कभी सेवा पर नियुक्ति की तारीख गलत होती है। खाता नंबर और आधार नंबर में भी गड़बड़ियां सामने आती रही हैं। इन गड़बड़ियां को दूर करने के लिए संशोधन के लिए बड़ी संख्या में आवेदन आते हैं। कर्मचारियों के ऐसे आवेदनों से कोष एवं लेखा संचालनालय परेशान हो गया है। ऐसे में संचालक ने एक आदेश जारी करते हुए स्पष्ट किया है कि सर्विस रिकॉर्ड में संशोधन के लिए पत्राचार करने की कर्मचारी को जरूरत ही नहीं है। इसके लिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर एसओपी जारी की जा चुकी है। इसके अनुसार सक्षम अधिकारी से स्वीकृति लेकर संशोधन किए जा सकते हैं। कोष एवं लेखा विभाग के संचालक का कहना है कि सर्विस रिकॉर्ड संधारित करने की जिम्मेदारी कार्यालय प्रमुख डीडीओ की है। कर्मचारियों का डाटाबेस एकीकृत वित्तीय प्रबंधन सूचना प्रणाली एफएमआईएस से तैयार किया जाता है। इस सिस्टम में सर्विस रिकॉर्ड के आधार पर डाटा का अपडेशन होता है।
अभी तक कर्मचारियों अधिकारियों के सर्विस रिकॉर्ड चार दशक पुरानी पद्धति से संधारित किए जाते थे। इसमें गड़बड़ियां होती थी, लेकिन अब नई तकनीक से संधारित किए जा रहे हैं। इससे कर्मचारियों को आने वाली बार बार की समस्याओं से निजात मिल जाएगी। नए सिस्टम में कर्मचारियों के सेवा अभिलेखों में जन्मतिथि, नियुक्ति तिथि, आधार नंबर, खाता नंबर, एम्प्लाइज कोड सहित अन्य आवश्यक जानकारी आधुनिक तकनीक से संधारित की जाएगी। इससे प्रदेश के कर्मचारियों को बड़ी सुविधा मिल जाएगी। सरकारी कर्मचारी के सेवा अभिलेखों में जन्मतिथि, नियुक्ति दिनांक, खाता और आधार नंबर संशोधन को लेकर लगातार पहुंच रहे आवेदनों से परेशान संचालनालय कोष एवं लेखा ने स्पष्टीकरण जारी किया है। संचालक का कहना है कि इसके लिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर एसओपी जारी की गई है। उसके अनुसार सक्षम स्तर से स्वीकृति लेकर संशोधन किए जा सकते हैं। संचालक कोष एवं लेखा ने पत्र में कहा है कि एकीकृत वित्तीय प्रबंधन सूचना प्रणाली एफएमआईएस से कर्मचारियों का डाटाबेस तैयार किया जाता है। ये प्रणाली सेवा अभिलेख के आधार पर मात्रा डाटा के अपडेशन की कार्यवाही करती है। सेवा अभिलेख संधारित करने का दायित्व कार्यालय प्रमुख डीडीओ का है। उधर मध्य प्रदेश कर्मचारी मंच के प्रदेश अध्यक्ष अशोक पांडे का कहना है कि अभी तक प्रदेश के कर्मचारियों के सेवा अभिलेख 40 साल पुरानी पद्धति से संधारित किए जाते थे, जिसमें कई प्रकार की त्रुटियां होती थीं, जिस कारण कर्मचारियों को बार बार समस्याओं का सामना करना पड़ता था और सुधार के लिए वरिष्ठ कार्यालय के चक्कर लगाने पड़ते थे। वे बताते हैं कि कर्मचारी बार बार मांग कर रहे थे कि कर्मचारियों के सेवा अभिलेख तकनीकी सुविधा से संधारित किए जाएं, ताकि प्रदेश के लाखों कर्मचारियों को समस्या का सामना न करना पड़े। अब कर्मचारियों की जन्मतिथि, नियुक्ति तिथि, आधार नंबर, खाता नंबर, एम्प्लाइज कोड एवं अन्य कई प्रकार की आवश्यक जानकारी सेवा अभिलेख में तकनीकी सुविधा से संधारित की जाएगी, जिससे प्रदेश के साढ़े सात लाख कर्मचारियों को बड़ी सुविधा प्राप्त हो जाएगी। मध्य प्रदेश कर्मचारी मंच ने आयुक्त कोष एवं लेखा के निर्णय का स्वागत किया तथा मांग की है कि कर्मचारियों की सेवा अभिलेख तकनीकी सुविधा से संधारित करने के निर्णय का तत्काल पालन किया जाए।